अगर किसी भी competitive exam की तयारी कर रहा है तो यह platform का सार संग्रा आपको जरूर देखना चाहिए क्योंकि इसमें आपका 16000 प्लस आपको MCQ वानी one liner देखने को मिलता है प्लस इसमें आपका previous questions भी included है और यह पूरे 6 से लेकर 12 तक का जितने भी NCRT के subject होते हैं वह सभी का निचोड इसमें दिया गया है यानि सभी subject का इसमें आपका one liner इसमें महजूद है तो सभी subject का आपको one liner चाहिए आपको किसी भी competitive exam की तयारी कर रहा है तो यह platform का सार संग्रा आपको जरूर देखना चाहिए क्योंकि इसमें सभी subject का आपको one liner दिया गया है आज का विडियो नमर होने वाला है 74 और आज से सुरू हो रहा है भारत विश्य का भूगोर एक से 59 तक आपका हिस्टरी का सेक्षन चला और 50 से लेकर 73 तक आपका पॉलिटी का सेक्षन चला और 74 से आपका जोगरोपी स्टार्ट हो रहा है तो चलिए सुरू करते हैं सुन्दर्वन का डेल्टा कौन सीनधी बनाती है गंगा ब्रहम पूत्रियों म्यगना बनाती है भाग में रेल मारगो का सबसे बड़ा जाल किस राजे में पाया जाता है उत्तर प्रदेश में पाया जाता है स्योक राजय अमेरिका की सबसे बड़ी स्वन उद्खनन की खान हो में स्टेक किस राजय में वस्तित है दक्षिन डकोटा में इस्तित है एंडीज परवत माला जो की दक्षिन अमेरिका में स्वनोच परवत चोटी का क्या नाम है एक आंगुवा नाम है कनाडियन नेशनल रेलमार कहा से कहा तक जाता है है हैलिफेक्स के से वैंक उवर तक जाता है 1981 में स्थापित भारतिय वन सरक्षन बिवा का मुख्याले कहा है देहरादून में है ब्लैक हील ब्लू परवत और ग्रीन परवत पहा नामक पहाड या किस देश में वह सती थे सोईक राज़ अमेरिका में अब फिरका के उतमासा अंतरीप की खोज का स्रेकिस नावी को दिया जाता है बार्थो लोम्यू डियाज को दिया जाता है बिस्व का सबसे बड़ा प्रायदीप को है और अब प्रायदीप है चिनाव नदी का उदगा मस्तल कहा है बारलाचा दोरे के निकट इस्ती थे चिनाव नदी का उदगा मस्तल भारत में कोईला परचुर मातरा में कहां पाया जाता है गोंडवाना छेतर में पाया जाता है भारत के सबसे उची चोटी केटू यानी गौडविन एस्टिन के उचाई कितनी है 8601 मीटर है ही राकुन परियोजना किस राज्ये में तता किस नदी परिशती थे उड़िसा महान नदी परिशती थे रवांड़ा की राज्धानी कहा है की गाली है माउंट एटला किस परवतमाला में इस्थी थे सिसली इटली में इस्थी थे इसलिया किस नदी के किनारे बसा है मरे डार्लिंग नदी के किनारे बसा है गिर्लेंड की खुछ किस ने की थी ये रॉबर्ट पियरी ने की थी सबसे उचा जल परपात कौन है साल्टो एंजिल जो की वेनिजुएला में इस्तिध है डॉडोमा किस देश की राजधानी है तन जानिया की है यूगांडा की राजधानी क्या है कमपाला है किस दिन प्रित्वी सिसूर्य की दूरी नियुंतम होती है तीन जनवरी को एकतिसांतर की सरावधिक दूरी नियुंतम होती है भूमदे रेखा पर मावरी जन जाती का निवास कहा है न्यूजी लेंड में है तुंग भंदरा तता भीमा नदिया किस नदी की सायक नदी आए कृष्णा नदी की छोटा नागपर पठार की सबसे उची चोटी कौन से है पारसनात है भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है इंदरा गांदी नहर परियोजना है भागणा नंगल परियोजना में मानों निर्मित जील को किस नाम से जाना जाता है गोविन सागर नाम से जाना जाता ह किस गरह को लाल तारा की संगय दी गई है मॉंगल गरह को दी गई है उत्री अमेरिका में इस्तीत माउंट मै के लिए किस परवत की चोटी है रॉकिस परवत की चोटी है ये वीडियो सिरीज आप सोच को कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएए नीदर लेंड में समूंद्र के लिए भूभाग को किस नाम से जाना जाता है पोल्डर के नाम से जाना जाता है लंदन किस नदी के तर्ट पर इस्ती थे टेम्स नदी के तर्ट पर इस्ती थे भारत की सरवधी गहरी खान कौन सी है कोलार की खान भारतिया अंत्रिक सोद संसान इस्रों कहा इस्ती थे बैंगलोर मेस्ती थे किस देश के घास को मैर्यादान को पामपास का ते अरजेंटीना के देश में मौसम मान्चेत्र बनाने का परमुख करेले किस नगर मेस्ती थे पुन्य मेस्ती थे उतर प्रदेश हिमाले का सनुच सिखर है नंदा देवी स्वर्मुच सिखर है भारत का सरवाधिक नगरे खृत राज्जे कौन सा है महरास्ट है ब्लैक हिल परलू परवत तता गिरिन परवत नामक पाड़िया किस देश मिष्टी थे अमेरिका मिष्टी थे ब्रियत जोहर उस समय आता है जब प्रित भी चैंद्रमा और सुर्य एक सीधी रेखा में होते हैं दक्षिनी अमेरिका का कौन सा देश छेतरपल की दिरिष्टी सबसे बड़ा है ब्राजील है मंगल और बिरस्पती की कक्षाओं के भी सुर्य के चैलो परिकरमा करने माले सेल के छोटी टुकुडो के समू को क्या कहते हैं छुदरगरा कहते हैं अलमाटी बांध किस नदी पर है क्रिष्णा नदी पर अलमाटी बांध इस्तित है जोहर सागर प्रताराना प्रताप सागर और गांधी सागर जलासियों का अंदिरमान किस नदी पर किया गया है चम्मल नदी पर किया गया है जोजिला दराकिन किन जगहों को जोड़ता है लेह और स्रीनगर को जोड़ता है एक्स कीमो लोगों द्वारा टुन्डरा छेतर में परक की साहता से बनाये गया है और तो गुलाकार आवासों को क्या कहा जाता है इगलू कहा जाता है नदियों के जुआर मुंदन में कीचड़ वाले कीनारों के साथ अग्साथ हलकी हलकी जैतुन की रंग की मनस्पति और सौसन मूल वाले जुआरीय वन को क्या कहा जाता है परावा गराव यानि मेग्रोव कहा जाता है बूमब कूप कहा पाया जाते हैं और साधी सेलों में पाया जाते है हुवर बांध किस नदी बनाया गया है कोले रेडू पर बनाया गया है फेस्ट बैंक नामक छेतर किस नदी के पश्ची में इस्तित भू छेतर है जॉड़न में इस्तित है बीसो की सबसे सांथ सीमा रेखा की रूप में मानी जाली वाली उन्चासवी समनांतर अक्षांस रेखा की इन देशों को अलग करती है स्वेक्त राज अमेरिका तदा कनाडा को ओबरा परियोजना किस राजे के ताब विदूद परियोजना है उत्तर प्रदेश की किस देश में ट्यूलीप की खेती सारवदिक परसीद है निदर लैंड में भारत में परथम जल बिदूद सक्ति के इंदर के स्थापना कप और कहां कि गई थी बहाएवसा शिंगी नामक जञ्ज एंडि भारत के किस राजे में पई जाती है नागा लेंड में पाई जाती है भारत का एक राजे मनी पुरकीस देश की सीमा परिस्ती थे मयमा भारत का सरवदिक वर्सावला अस्थान मानसी राम की सराजय में ने गाले में दंड कार्ण ने पोरजक्ट मुध्य पुर्देश की किस जीले में बॉसतर जीले में यह वीडियो सेरीज आप से भी को कैसा लग रहा है मैं कमेंट करें के जरूर बता है और प्रिवेस वीडियो को देखने के लिए चैनल के प्लेइलिस्ट सेक्षन पर जाकर आप इसके प्रिवेस वीडियो को देख सकते हैं एक से उन्चास तक आपका हिस्टी के सेक्षन चला है और पचास से लेकर 73 तक आपका पॉलिटी के सेक्षन चला है और 75 से अब आपका जियोग्रोफी के सेक्षन स्टार्ट हुआ है तो लेटेस्ट अबडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए